नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं important five minutes. हाल ही में इंडिया चाइना वॉर सिचुएशन को देखते हुए चाइना ने कुछ अलग तरीके से अटैक करने का प्लानिंग बना चुका है, वो है syber attack. तो अगर आपके फ़ोन में कोई चाइनीज़ एप्लीकेशन है तो अभी उसे डिलीट कर दीजिए, क्योंकि उस चाइनीज़ एप्लीकेशन को ट्रैप बना के चाइना हम इंडियंस पे syber attack करना चाहता है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं। आपको पता होगा भारत के अधिकतर लोग जो स्मार्टफोन यूज़ करते हैं उसमें बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो कि चाइना में डेवलप हुआ है। उन्नीस जून दो हज़ार बीस इंडियन इंटेलिजेंस ने ये बात का खुलासा कर दिया है कि चाइना ने बहुत बड़ा मापिक syber attack करने का प्लानिंग बना चुका है। जी हाँ दोस्तों, हमारे फ़ोन के अंदर जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है उसी के थ्रू चाइना हम भारतवासी पे एक syber attack करना चाहते हैं। इंडियन इंटेलिजेंस ने कुल मिला के बावन एप्लीकेशन का खुलासा कर चुका है। उसमें से नंबर वन एप्लीकेशन है tiktok, जो कि भारत में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। सितंबर दो हज़ार सोलह केविन मायर tiktok को पहली बार लॉन्च किया था। आज तक tiktok लगभग वन बिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। नंबर दो, यूसी ब्राउज़र। यूसी ब्राउज़र एक ऐसी एप्लीकेशन है जो लगभग सभी लोगों के फ़ोन में मौजूद है। इस एप्लीकेशन की एडवांटेज ये है, किसी प्रकार की फ़ाइल को आप इस ब्राउज़र से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये एप्लीकेशन बहुत सारी भाषा में उपलब्ध है, जैसे हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, बंगाली, तमिल, तेलुगु, रशियन। आज के डेट में यूसी ब्राउज़र लगभग पाँच सौ मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। उसके बाद जो एप्लीकेशन है वो है शेयरिट। इंटेलिजेंस ने इस एप्लीकेशन को भी उसी लिस्ट में रखा है और शेयरिट के यूज़र भी आज के डेट में वन बिलियन से ज़्यादा है। tiktok और शेयरिट के बाद जो पॉपुलर एप्लीकेशन है वो है Vigo video. tiktok की तरह Vigo video भी बहुत पॉपुलर है इंडिया में। इसके यूज़र्स लगभग हंड्रेड मिलियन से भी ज़्यादा है। इसके बाद जो एप्लीकेशन आता है वो है pubg मोबाइल। जी हाँ दोस्तों, ये एप्लीकेशन मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशन में से एक है। इस गेम की जो फाउंडर है ब्रेंडन ग्रीना, वो कोरियन है। लेकिन pubg मोबाइल को जिस कंपनी ने डेवलप किया था टेंसेंट गेम, वो चाइना की कंपनी है। pubg मोबाइल आज के डेट में लगभग दो सौ मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा कमाई कर चुके हैं। उसके बाद अगर आप Xiaomi के फ़ोन यूज़ करते हैं उसमें से M I store, M I pay and M I browser, और ये सभी एप्लीकेशन चाइना का ही है। दोस्तों और भी बहुत सारी एप्लीकेशन है जैसे Vidmate, beauty plus, cam scanner, Xender etcetera. और ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर में अवेलेबल होता है। और इनमें से किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ करने से पहले आपको साइन इन करना पड़ता है, और ये बात तो सभी जानते होंगे। आप जब बाद में यूज़र नेम क्रिएट करते हैं तभी आपको अपना पर्सनल डिटेल्स ऐड करना पड़ता है, तभी आपका फ़ोन के फुल इन्फॉर्मेशन और डेटा चला जाता है उस कंपनी के पास जिसने इस एप्लीकेशन को डेवलप किया था। तभी हमारे फ़ोन के डेटा और पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ मिसयूज हो सकता है, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन पहले से चाइना के पास पहुंचा हुआ है।
और दोस्तों उस एप्लीकेशन में कभी कभार हम लोग अपना बैंक अकाउंट और मोबाइल डिटेल्स भी रजिस्टर कर देते हैं मनी ट्रांजैक्शन करने के लिए। आज की डेट में ऐसे बहुत सारे केसेस हो चुके हैं, हमारे डेटा को इस एप्लीकेशन के थ्रू चोरी करके आउट ऑफ इंडिया सर्वर भेजा जा रहा है। तो सावधान हो जाइए, किसी भी टाइम हमारे इन्फॉर्मेशन के साथ मिसयूज किया जा सकता है। ऐसी बहुत सारी कंप्लेंट्स हमारे गवर्नमेंट को आज तक मिल चुका है। दोस्तों आप अगर ये एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं तो उनको अनइंस्टॉल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड है। दोस्तों ये जान के आपको हैरानी होगी कि चाइना इस एप्लीकेशन के थ्रू बिलियंस ऑफ डॉलर अपने देश में ले जाता है। और अभी के सिचुएशन को देखते हुए सारी चाइनीज़ एप्लीकेशन को रिमूव कर देना चाहिए। एक छोटा सा वीडियो क्लिप है, आप एक बार देख लीजिए।
हम लोग जा रहे हैं चाइना बॉर्डर, पालीन कोलोरियांग, कुछ ना कुछ कर रहे हैं। आप लोग भी उधर थोड़ा सा चाइना के ऐप को डिलीट करो यार, बाइकआउट करो उनका, और उनके प्रोडक्ट्स को भी बाइकआउट करो यार। मतलब कि देशभक्ति जगाओ अपने दिल में। हम लोग भी देशभक्त की तरह यहाँ पे हैं। इतने इतनी इतनी टफेस्ट प्लेस पे हम लोग ड्यूटीज़ कर रहे हैं। आप घर में रह के उंगलियों से तो उसको बाइकआउट कर सकते हो ना। करो यार, अच्छा लगेगा हमको भी, हमारी भी हेल्प होगी। बाय।
और इस वीडियो को जितना हो सके अपना फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए और एक लाइक तो बनता है हम इंडियंस के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट कर देना। जय हिंद।